कल यूएस का सीपीआई डाटा आना है। क्या मार्केट में कल बड़ी हलचल होने से पहले की ये तैयारी है? क्या अभी मार्केट और फॉल होगी? आज मॉर्निंग के लाइव सेशन में क्या डिस्कस किया था वो आप देख लेना, बिल्कुल देखना चाहिए कि गैप अप के बाद में मार्केट फॉल हो सकती है। अप साइड से मार्केट ऑलमोस्ट 300-400 पॉइंट फॉल हुई और मैंने आपके लिए ड्यूरिंग द मार्केट क्या मेरा व्यू था रिकॉर्ड कर रखा है, शेयर कर रहा हूं। उसके बाद में क्या डाउन साइड के लिए और बड़ा एग्रेसिव फॉल बन सकता है या फिर सपोर्ट लेवल से रिवर्स कर सकती है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल डिस्कस कर रखे हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए। वीडियो को टाइम देना, नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। हेलो दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है एक बज के तीस मिनट और जैसा आज मॉर्निंग में हमने डिस्कस किया था कि अप साइड में Midcap में जितना ऊपर जाएगा रेजिस्टेंस बनी हुई है, ये ट्राई कर रहा है। अभी अप साइड में जब तक 11,020 के ऊपर सस्टेन नहीं होता है तब तक Midcap वीक है। ये डिस्कशन का पार्ट था और टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर किया था जब मार्केट ट्रेड कर रही थी 48,900 के अराउंड कि यहां पे रेजिस्टेंस है। जब तक मार्केट 48,920 के ऊपर कैंडल क्लोज नहीं करती है तब तक आप अपसाइड के लिए Bullish नहीं होंगे। मार्केट ने यहां से रिजेक्शन लिया और अभी ट्रेड कर रही है ऑलमोस्ट 100 पॉइंट नीचे। और निफ्टी में शेयर किया था आपके साथ मॉर्निंग में ही कि ये जोन है मार्केट का, जब तक इस जोन के अंदर है आप ट्रेड नहीं करोगे। मार्केट के ओपन होने से पहले का डिस्कशन था ये। 740 के नीचे डाउन साइड के लिए वीक है, डिस्कशन का पार्ट था। और वहां से ब्रेक करने के बाद में अभी मार्केट ट्रेड कर रही है 22,666 को ब्रेक करके। जब मार्केट 22,750 के अराउंड थी, यहां से हमारा पोजिशनल ट्रेड बना डाउन साइड के लिए। और बैंक निफ्टी जब 48,900 पे ट्रेड कर रहा था, यहां से ट्रेड बना मंथली बेसिस पे पुट साइड का ट्रेड बना दोनों इंडेक्स में। और इसके अलावा तो हमारा इंटरेस्ट नहीं है फिन निफ्टी वगैरह में आज के लिए। तो अभी मार्केट ऑलमोस्ट 100 पॉइंट दे चुकी है और लेट्स सी क्या होता है, क्योंकि हमारे बाइंग प्राइस से काफी नीचे चल रहा है और मंथली Expiry की हमारी एट द मनी 22,750 पे ली थी, तो अच्छी खासी चल रही है। लेट्स सी, देखते हैं अगर ये 550 तक आज आता है तो हम बुक करेंगे, नहीं तो रहने दो उसको, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें हम स्टॉप लॉस ले लेंगे। अपसाइड में हमारा एक रेंज है जहां से हम इसमें एग्जिट करने का सोच सकते हैं अगर हमारे अगेंस्ट जाता है एक बारी के लिए, नहीं तो अभी फेवर में है, कोई जरूरत नहीं है इसमें से एग्जिट करने की। गाइज ये ट्रेड आज ही क्यों बना 750 से पोजिशनल?
आज ही 48,900 से कैसे बना पोजिशनल ट्रेड बैंक निफ्टी में। This is the power of learning. यही सब सिखाता हूं अपने फॉर्मूलाज में, you can learn और आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा ज्वाइन करने से पहले। अगर आप रिव्यू सेक्शन को पढ़ोगे। फिर निफ्टी में हमारा इंटरेस्ट है नहीं, कोई नहीं कि हम इस पे ट्रेड करें। हमारे दो ट्रेड चल रहे हैं, it's more than enough monthly basis पे। अभी हमारी इंडियन मार्केट को सिर्फ और सिर्फ एक रीजन चाहिए प्रॉफिट बुकिंग देने का। सीपीआई डाटा उसका रीजन बन सकता है, क्योंकि इतने स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन नहीं है कि यूएस का सीपीआई डाटा स्ट्रॉन्ग आएगा। सो, बाकी कंटिन्यू करते हैं। सेलिंग है अच्छी खासी, मैंने आपके साथ मॉर्निंग में भी शेयर किया था कि अप्रैल मंथ में ही और सॉरी टिल अप्रैल ही 53,000 की सेलिंग कर चुका है एफआईएस, जबकि लास्ट ईयर 2023 में सिर्फ और सिर्फ सोलह हजार पाँच सौ दस हजार करोड़ की सेलिंग करी थी। अब ये 2022 की सेलिंग को अगर आप देखोगे 2,78,000 की, तो गाइस 2021 में जो अपसाइड का बूम बना था, जो प्रॉफिट बुकिंग ली थी, उस टाइम पे 2022 में इतनी सेलिंग आई थी। और ये सेलिंग जिस हिसाब से 4 मंथ में बढ़ी है, मार्केट वीक हो सकती है। मार्केट अभी क्लोज हो चुकी है और मार्केट का क्लोज है 22,641 के अराउंड। आपने देखा होगा आज नो ट्रेड जोन था अपसाइड में, जो आपके साथ में मॉर्निंग के लाइव सेशन में शेयर किया था निफ्टी के लिए। कल निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों की Expiry है। मार्केट ने एग्जैक्ट इसी जोन से रिवर्सल लिया और डाउन साइड में क्लोज हुई है आके 22,642 के अराउंड। अब आपको जब अपसाइड से अच्छा खासा रिजेक्शन मिला है तो क्या कल मार्केट और फॉल हो सकती है या फिर यहां से रिवर्सल लेगा? थोड़ा सा टाइम देना है आपको, समझ आ जाएगा गेम क्या चल रही है। अगर आप इसी चार्ट को डे पे कन्वर्ट करोगे, जो मैं देख रहा था, अनट्रेडेड कैंडल है और मार्केट इसके बीच में क्लोज दे रही है, हाई चांसेस हैं कि मार्केट एक डाउन साइड में पुल बैक ले सकती है इस एरिया के 22,577। इसको टेस्ट करने के लिए जरूर आएगी मार्केट, और मे बी ये लेवल हमारा 22,551 के अराउंड। मैंने आपसे जैसे शेयर किया कि जो पोजिशनल ट्रेड मैंने प्लान किया हुआ है आपके साथ शेयर किया, 100 पॉइंट का अपसाइड से अच्छा खासा डिस्काउंट मिल गया और इसके आसपास शायद जितने स्टूडेंट हैं उन्होंने बुक कर लिया होगा और मैंने बुक नहीं किया वेरी फ्रैंकली, क्योंकि स्टॉप losses बहुत ऊपर हैं। 750 पे सेल कर रखा है, 550 तक मेरा फर्स्ट टारगेट है, तो मैं वेट करूंगा। और आपको पता ही है मैं बीटीएसटी वैसे नहीं करता हूं, मंथली बेसिस पे मेरे को पोजिशनल ट्रेड दिखा तो मैंने लिया हुआ है। स्टॉप लॉस मेरा है 174 का बाइंग है 22,750 की कॉल का, तो हो सकता है कि या तो मैं कॉस्ट टू कॉस्ट पे एग्जिट करूं या 5-10 रुपए का लॉस हो सकता है मैक्सिमम। प्रॉफिट के चांसेस हैं कि वो 550 तक आए, तो let's see, देखते हैं क्या होता है। और कल मॉर्निंग में गाइस इस वीडियो को देखने के बाद में आप ट्रेड मत लेना कि आप कल सुबह उठ के, अ, कहीं पे मार्केट ओपन होती है तो आप बाई कर लो, क्योंकि मेरा 750 के आसपास से है।
बैंक निफ्टी में 48,900 से रेजिस्टेंस थी, वहीं से ही है। अभी बीच में ट्रेड करने का कोई फायदा है नहीं। बाकी आपके साथ में टेलीग्राम पे मैंने ये जरूर शेयर किया था जब मार्केट इस जोन में थी कि जब भी मार्केट 48,900 के नीचे ब्रेक करेगी तो यहां से ब्रेक, अ, फॉल हो सकती है। और आज के लिए मेरा मैक्सिमम लेवल अप, अपसाइड के लिए 48,900 के अराउंड बैंक निफ्टी का था और निफ्टी का अपसाइड के लिए 22,754 तक मैक्सिमम था। मार्केट यहां पे आई, ट्रैप किया, then fall किया, वो आपके सामने ही है। कल अगर निफ्टी 550 के नीचे ब्रेक करता है, 550 ये लेवल है, यहां तक पॉसिबिलिटी है आने की। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तभी आप डाउन साइड के लिए सोचोगे, उससे पहले नहीं, क्योंकि यहां पे मार्केट का हॉल्ट है 578 से लेके 550 तक। पुल बैक आता है, यहां पर रेस्ट लेती है मार्केट, तो यहां से इमीडिएटली आप रिवर्स ट्रेड मत सोच लेना कि यहां से बस अब आप यहां से, अ, कॉल बाई कर लो तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा या पुट ले लो। यहां पे मार्केट हॉल्ट लेगी। अगर मार्केट हॉल्ट लेने के बाद में जैसे आज प्राइस एक्शन बनाया 750 से, वही अगर इसके अराउंड बनता है तब आप डाउन साइड के लिए प्लान करोगे, नहीं तो इस जोन में मार्केट को सपोर्ट है। हो सकता है एक बार यहां पे टेस्ट करके बाउंस बैक दे, नेक्स्ट टाइम पे इसको ब्रेक करे और इस एरिया से आपको रिवर्सल देखने को मिले। तो अभी आप वैसे सेल नहीं करोगे कि फालतू में सुबह मार्केट देखी और सेल कर दिया, उसमें आपके लॉस होने के चांसेस हैं। प्राइस एक्शन बनेगा, पॉइंट है कि 580 तक आना चाहिए मार्केट को, अनट्रेडेड कैंडल है, 550 उस कैंडल का लो है, यहां तक का वेट कर सकते हैं हम। अपसाइड के लिए कब ट्रेड प्लान कर सकते हो आप? अपसाइड के लिए 22,666 के ऊपर मार्केट ट्रेड करना शुरू करेगी, प्राइस एक्शन बनाती है तो अपसाइड के लिए आप प्लान कर सकते हो। फिर आपको 22,750 फिर से देखने को मिल सकता है, 100 पॉइंट की रेंज है और इसके ऊपर अगर मार्केट निकलेगी तो ड्यूरिंग द डे आपके साथ शेयर कर लेंगे। फिन निफ्टी ने आज क्या किया, पूरा दिन भर इसी कैंडल के अराउंड स्पेंड कर दिया, तो कल भी मार्केट ये मूव दिखा सकती है। तो कोई एग्रेसिव ट्रेड मत प्लान करना जब तक मार्केट जोन को ब्रेक नहीं करती है। फिन निफ्टी में तो खैर आप, आप नेक्स्ट वीक ही करोगे ट्रेड, जब तक जोन के अंदर है आप ट्रेड प्लान नहीं करोगे। डाउन साइड के लिए फिन निफ्टी वैसे बता रहा हूं मैं आपको, 620 के नीचे ब्रेक करेगा तभी आप एंट्री करोगे, उससे पहले कोई मतलब नहीं बनता। Midcap के लिए ड्यूरिंग द डे भी आपके साथ डिस्कस किया और अभी भी आपको दिखा रहा है अप साइड में जा रहा है, स्ट्रेंथ नहीं बन रही है, फॉल हो रहा है। इसमें ट्रेड 11,020 के ऊपर ही आप अपसाइड के लिए सोचोगे। फिलहाल एक रेंज में है, प्राइस एक्शन बनेगा, कंसोलिडेट होगा, तो इस जोन के बाद में मे बी अपसाइड के लिए मूव दे दे, बट उससे पहले कोई प्लानिंग नहीं करनी चाहिए आपको। अब बैंक निफ्टी में आने से पहले मैं आपको अपडेट कर रहा हूं गाइस, you should learn. 22,754 का लेवल फ्रेश लेवल है अपसाइड के लिए। चैनल का ब्रेकआउट 22,666 के आसपास आके कंप्लीट होता है।
मार्केट का ये लेवल कहां से आया, 22,741 टू 54, इस लेवल की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों यहां से फॉल करी मार्केट, आपको सीखना चाहिए। अगर आपको मार्केट में इंडिपेंडेंट बनना है, यू शुड लर्न. डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है और व्हाट्सएप नंबर आपके पास में है। अब देख लेते हैं हम बैंक निफ्टी को, जिसकी कल Expiry है। बैंक निफ्टी ने अपसाइड से रिजेक्शन ली है, बिल्कुल ली है, बट बैंकिंग सेक्टर अभी स्ट्रांग दिख रहा है। अगर 48,900 के ऊपर सस्टेन होगा बैंक निफ्टी, तभी आप अपसाइड के लिए प्लान करोगे, नहीं तो न्यूज बेस नहीं कि Bullish है 50,050 आ सकता है लेवल, वो मेरे को भी दिखता है। और यहां से 50,000 को, अ, बैंक निफ्टी को टच करना कोई मुश्किल नहीं है। हमारे पास एक जोन है अराउंड इस एरिया के ऊपर 48,900 से ऊपर अगर मार्केट सस्टेन होती है, 950 आप कंसीडर कर सकते हो, तभी आप अपसाइड के लिए 100, 150, 200 पॉइंट की और रैली देख सकते हो। बट सस्टेन होने देना, तभी प्लान करना, उससे पहले नहीं। और डाउन साइड के लिए क्या प्लान रह सकता है, हम लेवल्स के ऊपर आते हैं, यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। आरएसआई को हटा देता हूँ। आरएसआई मैंने आपको कहा था, आरएसआई और 63 EMA को लगा लिया करो, मार्केट में आपको हेल्प करता है। देखो मार्केट ने क्या करा, सीधा ब्रेक करा, यहाँ से ट्रैप ट्रेडिंग आपके लिए एक्टिव होती है, यहाँ पे भी ट्रेड देती है मार्केट। ये लेवल्स आपके पास में थे, 655 के आसपास आएगी मार्केट, यहाँ पे हॉल्ट ले सकती है। क्या किया, break then sustain, next candle पे ट्रैप ट्रेडिंग बनती है। कितने पॉइंट का मूव मिला, ऑलमोस्ट 134 पॉइंट का मूव। ठीक है, आपके लिए छोटा मोटा ट्रेड इंटरडे में दे देती है मार्केट, चाहे फॉल करे चाहे राइज करे। अब डाउन साइड के लिए आपके पास में कब ट्रेड बनेगा और बैंक निफ्टी में, जब इस जोन को ब्रेक करेगा। ये जोन क्या है, 48,500 का, और 500 के नीचे ब्रेक करेगा तभी आपके लिए डाउन साइड में और ट्रेड और पॉइंट आ सकते हैं, जो है 48,290, 290 को ब्रेक करेगा तो 48,160, और जो एग्रेसिव फॉल हम प्लान करेंगे वो 48,160 के नीचे ही है। गाइस ये एनालिसिस वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पस से है, आपको एनालिसिस को समझना है। मास्टर गाइड सीरीज आपके पास में है। Thank you so much for watching, bye bye, take care.